सीकर के दादिया थाना इलाके में एक बस ड्राइवर ने कैंपर गाड़ी के चालक को लापरवाही से गाड़ी चलाने पर टोक दिया। इस बात पर विवाद इतना बढ़ा कि कैंपर ड्राइवर ने अपने साथियों के साथ बस के ड्राइवर के घर पर तोड़फोड़ की, साथ ही परिवार के सदस्यों को भी पीटा। मामले में बस ड्राइवर ने दादिया थाने में मामला दर्ज करवाया है। कूदन गांव के निवासी विजय सुंडा ने दादिया थाना में रिपोर्ट देकर बताया है कि 9 जुलाई को वह हमेशा की तरह अपने रूट की बस चला रहा था। शाम 7:15 के लगभग वह पालड़ी गांव पहुंचा, जहां सामने से एक कैंपर गाड़ी तेजी से आई। ऐसे में विजय ने बस पीछे ले ली, जिससे एक्सीडेंट होते होते बचा। इसके बाद उन्होंने कैंपर ड्राइवर आकाश बगड़िया को गलत गाड़ी चलाने के लिए टोका तो आकाश और उसके एक साथी ने विजय से झगड़ा करने की कोशिश की। इसी दौरान आसपास के लोग वहां आ गए, जिन्हें देखकर आकाश और उसका साथी वहां से भाग गया। इसके बाद यालसर गांव के एक दुकान संचालक दिनेश सुंडा ने गांव के अनिल को सूचना दी कि आकाश और उसके 3 साथी यहां बैठे हुए हैं, जो विजय सुंडा को मारने की योजना बना रहे हैं। इसके बाद रात करीब 8 बजे से लगभग एक कैंपर गाड़ी और इंडिका कार विजय सुंडा के घर के बाहर आई। कार में सवार लोगों ने विजय को बाहर निकालने के लिए आवाज़ भी लगाई, लेकिन डर के मारे विजय के परिवार का कोई भी सदस्य बाहर नहीं आया। इसके बाद कैंपर गाड़ी में सवार आकाश ने विजय के घर के बरामदे की रेलिंग और मेन गेट को अपनी गाड़ी से टक्कर मारकर तोड़ दिया। इसके बाद कैंपर गाड़ी से 3-4 लोग उतरकर विजय के घर के अंदर घुसे, जिन्होंने पाइप और लाठियों से विजय के परिवार वालों के साथ मारपीट की। डर के मारे विजय भागकर कमरे में चला गया। इसके बाद जोर जोर से चिल्लाने की आवाज़ सुनकर आसपास के लोग भी वहां पहुंच गए। विजय ने बताया कि पिता की चोट लगने के कारण वह उन्हें सीकर के एसके हॉस्पिटल लेकर आया, जिसके कारण वह पुलिस में जल्द सूचित नहीं कर पाया। फिलहाल ददिया पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। Bureau report, Virat 24 news.